अस्सलामुअलैकुम। आज का हमारा टॉपिक स्केलेटल मसल्स पे है। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं बताती चलूँ कि आप मेरे CHANNEL को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। तो आज का हमारा टॉपिक स्केलेटल मसल्स पे है। हम स्केलेटल मसल्स की डिस्कशन करेंगे और साथ ही साथ इसके इंटरनल स्ट्रक्चर को, इसके एनाटॉमी को हम देखेंगे और जो है हम इसी तरह फर्दर डिस्कशन करेंगे कि इसकी कॉम्पोजिशन क्या है हमारे पास। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक बोन के साथ एक Muscle जो अटैच्ड फॉर्म में प्रेजेंट है वो यहाँ पर ड्रॉ की है। ये हमारे पास बोन के साथ जो है जो Muscle अटैच है वो कुछ नॉन इलास्टिक फाइबर्स और बंडल्स ऑफ कोलेजन्स, हमारे पास कुछ फाइबर्स होते हैं, टिश्यूज़, वो मिलकर जो है इनकी आपस में अटैचमेंट करवाते हैं कि Muscle हमारी बोन के साथ एक नॉन इलास्टिक फाइबर्स और बंडल्स ऑफ कोलेजन के साथ अटैच होता है और उन फाइबर्स और उन टिश्यूज़ को हम टेंडन्स बोलते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसीलिए लेबल फॉर्म में टेंडन यहाँ पर लिख दिया है। इसके बाद अगर हम इसी Muscle को अगर जो है इसकी क्रॉस सेक्शनल एरिया को देखें तो हमारे पास कुछ इस तरह का व्यू आएगा। अगर हम इसको फर्दर देखें तो हमारे पास जो Muscle है वो कंसिस्ट कर रहा है Muscle बंडल। Muscle बंडल्स में से हमने एक बंडल को जो है हाई मैग्नीफिकेशन के थ्रू जो है देखा तो इसके ये भी फर्दर कंपोज्ड है by muscle cell fibre. Muscle cell fibre means के हमारे मसल्स के सेल, जिस तरह हमारे स्किन के सेल्स होते हैं, हेयर के सेल्स होते हैं, उसी तरह हमारे पास Muscle के जो सेल होते हैं वो इस तरह हमारे पास जो है कंपोज्ड होते हैं। पहले हमारे पास Muscle, Muscle के बाद Muscle बंडल, Muscle बंडल जो है वो फर्दर कंपोज होती है मसल सेल फाइबर के। और मसल सेल फाइबर के आगे भी हम बात करते हैं। ये मैंने यहाँ पर एक ग्रीन लाइन ड्रॉ की है जो आउटर एरिया को कवर कर रही है, वो हमारे पास सार्कोलेमा है या हम कह सकते हैं हमारे पास मसल सेल मेम्ब्रेन है। मसल सेल मेम्ब्रेन बिल्कुल उसी तरह एक पतली सी थिन जो है झिल्ली जिसे हम बोलते हैं, उस तरह ये आउटर और सरफेस को कवर किए होती है हमारे मसल सेल को, और उस लेयर को और उस थिन मेम्ब्रेन को हम सार्कोलेमा बोलते हैं। जिस तरह हमारे तमाम बॉडी के डिफरेंट सेल्स जो हैं वो भी सेल मेम्ब्रेन जिनको कहते हैं उससे कवर होते हैं ताकि उन्हें डिफरेंट जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से जो है प्रोटेक्टेड जो है रखा जा सके। उसी तरह मसल सेल्स जो हैं वो सार्कोलेमा की एक थिन लेयर से जो है वो प्रोटेक्टेड होते हैं। हमारे पास जो Muscle, स्केलेटल मसल्स जो हैं वो कॉन्शियसली कंट्रोल्ड हो सकते हैं, मींस कि ये हमारे वॉलेंट्री कंट्रोल में है, हम इनको अपनी मर्ज़ी से जो है जो है स्टार्ट भी कर सकते हैं, स्टॉप भी कर सकते हैं, इनको कहीं भी मूवमेंट इनकी जो है वो करा सकते हैं। तो हमारे पास स्केलेटल मसल्स जो हैं वो वॉलेंट्री मसल्स होते हैं। ये एक बात होगी। दूसरी बात कि स्केलेटल मसल्स हमारे पास स्ट्रिप्ड और स्ट्रिएटेड मसल्स होते हैं। इनको हम स्ट्रिप्ड मसल्स भी कह सकते हैं या स्ट्रिएटेड मसल्स भी कह सकते हैं। मींस कि इनमें स्ट्रिप्ड फॉर्म में जो है वो लाइनिंग मौजूद होती है। अगर हम हाई मैग्नीफिकेशन से, मींस अल्ट्रा मैग्नीफिकेशन से अगर इसके एक सेल को जो है, जो हमारे Muscle बंडल जो है से इंक्लोज्ड है, अगर हम उसको हाई मैग्नीफिकेशन के थ्रू ऑब्ज़र्व करें तो हमें पता लगेगा कि इसकी स्ट्रिएटेड मसल्स हैं, मींस कि इसमें लाइनिंग जो है वो पाई जाती है, क्योंकि इसमें अल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड्स मौजूद हैं। मींस के अल्टरनेटिवली हमारे पास लाइट बैंड्स आ रहे हैं और साथ ही साथ डार्क बैंड्स। लाइट और डार्क बैंड्स और एरियाज़ आने की वजह से यहाँ पर इसको हमने स्ट्रिप्ड और स्ट्रिएटेड मसल्स कहा है। अगर हम मज़ीद इनके डायमीटर वगैरह की बात करें तो अगर हम Muscle सेल फाइबर की बात करें, या हम इसे Muscle सेल कह सकते हैं या Muscle फाइबर भी कह सकते हैं, ये हमारे पास सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है हमारे Skeletal Muscle का, जिसका असल रोल है हमारी स्केलेटल मसल्स की मूवमेंट में, क्योंकि हमेशा हर चीज़ का एक स्मॉलेस्ट यूनिट होता है जो उसकी सारे फंक्शंस को कंट्रोल करता है और सारी इन्फॉर्मेशन उसमें रखता है। जैसे कि हमारी बॉडी में जो है हर सेल में मौजूद न्यूक्लियस में डीएनए है जो हमारी सारी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन कंटेन करता है, उसी तरह स्केलेटल मसल्स में मौजूद सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट हमारे पास जो है वो Muscle सेल या Muscle फाइबर है, जो कि इस तरह का हाई मैंने मैग्नीफिकेशन की तौर पर एक डायग्राम ड्रॉ किया जिसको भी हमने मज़ीद एक्सप्लेन करना है। जो स्मॉल कंपार्टमेंट्स यहाँ पर शो हो रहे हैं ये असल में वही हैं जो मैंने यहाँ पर जो है मैग्नीफाई करके आपको शो करवाए हैं, तो इस पर भी अभी बात करेंगे। पहले हम जो है Muscle सेल मींस कि इसके सबसे स्मॉलेस्ट और सबसे मेन यूनिट पे हम बात कर लेते हैं कि ये बात तो होगी कि ये एक आउटर जो इसकी कवरिंग है वो सार्कोलेमा है, जिसे हम Muscle सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। हर एक Muscle फाइबर में जो है लॉन्ग सिलिंड्रिकल सेल होते हैं with multiple oval shape nuclei. इनमें जो हमारे पास एक Muscle सेल होता है, ज़ाहिर है मिलियन फॉर्म्स में प्रेजेंट होते हैं, तो एक Muscle सेल जो है या Muscle फाइबर में हमारे पास जो है ओवल शेप्ड के जो है न्यूक्लियाई होते हैं, और असल में स्फेयर शेप्ड के भी न्यूक्लियाई होते हैं, लेकिन हमारे पास Muscle सेल जो है उसमें जो न्यूक्लियाई होते हैं वो ओवल शेप्ड के होते हैं, जो कि बिल्कुल बीनीथ द सार्कोलेमा मीन्स के सेल मेम्ब्रेन के जो है बीनीथ होते हैं। Skeletal Muscle फाइबर जो है वो एक ह्यूज सेल्स हैं, मीन्स कि हमारे बॉडी के कंपेरेंस के अगर बात की जाए तो दूसरे सेल्स की निस्बत जो है ये हमारे पास ह्यूज सेल्स होते हैं और इनका डायमीटर हमारे पास होता है टेन टू हंड्रेड माइक्रोमीटर। और जो सार्कोप्लाज्म होता है Muscle फाइबर का, जिस तरह हमारे डिफरेंट बॉडी पार्ट्स का जो सेल्स हैं जिनको हम बॉडी सेल्स कहते हैं, उनमें भी साइटोप्लाज्म मौजूद होता है जिसमें डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस हो रहे होते हैं, जिनमें डिफरेंट ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट होते हैं, जिनमें माइटोकॉन्ड्रिया शामिल है, गोल्गी अपैरेटस शामिल है और सारी जो हैं डिफरेंट रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सारे हमारे पास साइटोप्लाज्म में मौजूद जो हैं हमारे पास ऑर्गेनेलीज हैं। उसी तरह हमारे पास Muscle फाइबर जो है वो भी एक सेल है, एक ह्यूज सेल है जिसका डायमीटर हमारे पास टेन टू हंड्रेड माइक्रोमीटर की रेंज में है। तो यहाँ पर भी इस इधर भी एक जो है वो साइटोप्लाज्म होगा, लेकिन इस केस में हम उस साइटोप्लाज्म को Muscle सेल के केस में उसे सार्कोप्लाज्म कहेंगे। और सार्कोप्लाज्म भी बिल्कुल Muscle फाइबर का जो है वो सिमिलर होता है दूसरे सेल्स के साइटोप्लाज्म से। बस इसमें ये फ़र्क होता है कि यूजुअली ये लार्ज अमाउंट ऑफ जो है ग्लाइकोजन कंटेन करता है। ग्लाइकोजन मींस ग्लूकोज का जो आपस में बंडल होता है वो ये ज़्यादा कंटेन करता है as compare to other body cells. और ये मायोग्लोबिन जो है, जो एक रेड पिगमेंट है जो ऑक्सीजन को स्टोर करती है, एक यूनिक ऑक्सीजन बॉन्डिंग प्रोटीन जिसे कहा जाता है, वो भी यहाँ पर लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट होती है। अब हम अब हमने जो है मेन Muscle सेल की मींस के बेसिक यूनिट की Muscle skeletal Muscle की बात कर ली है। अब हम मज़ीद हाई मैग्नीफिकेशन पे बात करते हैं। तो अगर हम इस Muscle सेल को या इस Muscle फाइबर को हाई मैग्नीफिकेशन के थ्रू व्यू करें तो हमें पता लगेगा कि ईच Muscle फाइबर जो है वो कंटेन कर रहा है large number of muscle myofibrils, जिनका डायमीटर होता है हमारे पास वन टू टू माइक्रोमीटर। ये हमारे पास Muscle सेल है और ये मज़ीद जो है कंटेन करता है हमारे पास मायोफिब्रिल्स, जिनका डायमीटर हमारे पास वन टू टू माइक्रोमीटर होता है। और ये इन पैरेलल फैशन रन करते हैं और एक्सटेंड करते हैं entire length of the cell. Means कि ये पूरी लेंथ को जो है कवर करते हैं हमारे एक Muscle सेल को, ईच Muscle सेल को। और जो ये जो हमारे पास मायोफिब्रिल्स हैं, इनका बंडल्स जो हैं वो इंक्लोज्ड होते हैं by the muscle cell membrane, जिसे सार्कोलेमा का है। इसी तरह सार्कोलेमा के ही बीनीथ में हमारे पास ओवल शेप न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं, उसी तरह सार्कोलेमा के ही इन बिटवीन हमारे पास या इनर साइड पे हमारे पास प्रेजेंट होते हैं बंडल्स ऑफ मायोफिब्रिल्स, जो कि किसके थ्रू इंक्लोज्ड हैं, बाय Muscle सेल। तो Muscle सेल हमारे पास ये बात होगी कि Muscle सेल मज़ीद कंटेन क्या कर रहा है, मायोफिब्रिल्स। मायोफिब्रिल्स जो हैं वो किससे इंक्लोज्ड हैं, बाय Muscle सेल मेम्ब्रेन, जिसे सार्कोलेमा का है। और मायोफिब्रिल्स का हमारे पास क्या है डायमीटर, वन टू टू माइक्रोमीटर। तो ये टू पॉइंट्स भी हमारे क्लियर हो गए जिस पे भी हमने बात की है। तो अब हम मज़ीद जो है इसकी डिस्कशन करते हैं कि मायोफिब्रिल्स जो हैं ये हमारे पास जो है Muscle सेल का भी एक स्मॉलेस्ट यूनिट है। और मायोफिब्रिल्स हमारे पास जो है स्मॉल कंट्रैक्टाइल यूनिट्स कंटेन करते हैं, जिनको हम सार्कोमेयर बोलते हैं। यहाँ पर तो मैं सार्कोमेयर का यहाँ जिक्र नहीं किया, लेकिन यहाँ पर मैंने इसका जिक्र किया है। सार्कोमेयर हमारे पास क्या चीज़ है, और मैंने जो लाइन बोली है उसको हम बुक के मुताबिक मैंने बोली है, वो ये है कि मायोफिब्रिल्स जो हैं ये हमारे पास जो Muscle सेल में प्रेजेंट होते हैं बंडल्स की फॉर्म में, ये कंसिस्ट कर रहे हैं स्मॉलर कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट्स। मींस कि इनमें भी मज़ीद एक यूनिट प्रेजेंट है जो स्मॉलेस्ट कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट्स है, जो कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, और वो यूनिट हमारे पास है सार्कोमेयर। सार्कोमेयर हमारे पास क्या चीज़ है, ये हमारे पास है कि एक ऐसा रीजन है हमारे जो है मायोफिब्रिल्स में कि ये प्रेजेंट होता है बिटवीन टू जी लाइंस। इन टू जी लाइंस जो है इसके रीजन को हम कहते हैं सार्कोमेयर।
और ये एक स्मॉलेस्ट कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट है Muscle फाइबर का। इस पे भी हम मज़ीद डिस्कशन करेंगे जब हम अब हम इसकी जो है स्ट्रक्चर की बात करेंगे और इनके बैंड्स की बात करेंगे तो तब हमें ये सार्कोमेयर मज़ीद क्लियर होगा। और एक सार्कोमेयर जो है हमारे पास ये जिस तरह ये यहाँ पर स्मॉलेस्ट फॉर्म में मैंने कंपार्टमेंट्स बनाए हैं, ये हमारे पास सार्कोमेयर्स प्रेजेंट है। और ये जो बीच में लाइंस हैं ये हमारे पास जी लाइंस हैं जो यहाँ पर स्मॉलेस्ट फॉर्म में इस तरह हमारे पास जो है नज़र आ रही हैं। जितना हम उसको मैग्नीफाई करी जाएंगे उतना ही हमारे पास जो है क्लियर फॉर्म में जो है डायग्राम शो होती जाएगी। तो ये स्मॉलेस्ट फॉर्म में यहाँ पर इस तरह शो हो रहा है ताकि सार्कोमेयर आपको क्लियर हो क्या चीज़ है। और सार्कोमेयर में अगर बात करें तो एक सार्कोमेयर में सीरीज़ में डार्क और लाइट बैंड्स प्रेजेंट है जो मायोफिब्रिल्स की पूरी लेंथ को एक्सटेंड किए हुए हैं। और एक डार्क बैंड को हम ए बैंड बोलते हैं, जो मैंने यहाँ पर ये शो करवाया है। एक डार्क बैंड हमारे पास ए बैंड होता है, क्योंकि इसे हमने डार्क बैंड क्यों कहा है, क्योंकि ये एन आइसोट्रॉपिक होता है। A band, A band, A for anisotropic और ए बैंड, हमने इससे इस चीज़ को जो है माइंड में रखना है। हमने इसे एनआइसोट्रॉपिक क्यों कहा है, क्योंकि ये विजिबल लाइट जब फॉल करती है ए बैंड पे यानी डार्क बैंड पे, तो ये उस विजिबल लाइट को पोलराइज कर देता है, मींस कि उसको बेंड कर देता है। इस वजह से इसको हमने क्या कहा है, ये हमारे पास डार्क बैंड है। जबकि हमारे पास जो आई बैंड है ये हमारे पास जो है आइसोट्रॉपिक है, यानी नॉन पोलराइजिंग, ये बेंड नहीं करता हमारी विजिबल लाइट को जब इस पर फॉल करती है। तो ये एक लाइट बैंड है, यहाँ यहाँ पर लाइट बैंड हम ये भी कह सकते हैं आसान अल्फाज में कि विजिबल यहाँ पर शो होगी, जबकि ए बैंड में वो बेंड होने की वजह से हमें शो ही नहीं होगी, एक्सपोज ही नहीं होगी, जिसकी वजह से हमें वहाँ पर कोई लाइट नज़र नहीं आएगी। यही वजह है कि ये हमारे पास एक डार्क बैंड होता है और जो हमारी विजिबल लाइट को एक्सपोज करता है, जो उस पर फॉल कर रही है, इसीलिए हमारे पास आई बैंड एक लाइट बैंड होता है। तो एक सार्कोमेयर में ए बैंड और आई बैंड यानी डार्क और लाइट बैंड सीरीज़ में प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से ही हमने skeletal muscle फाइबर को या स्केलेट skeletal muscle सेल को हमने कहा था कि स्ट्रिप्ड और स्ट्रिएटेड मसल्स है। क्यों कहा था? क्योंकि अल्टरनेटिव फॉर्म में लाइट और डार्क बैंड शो करवाते हैं। तो ये पिछली बातें भी मज़ीद इस अल्ट्रा स्ट्रक्चर से क्लियर होती जाएंगी। ये हमारे पास जो ए और लाइट बैंड, ए और आई बैंड है, जिसको हम डार्क और लाइट डार्क और लाइट बैंड कह रहे हैं, ये एज अ होल सेल को एक स्ट्रिप्ड अपीयरेंस देती है। इसी वजह से मैंने आपको बताया कि इसको स्ट्रिप्ड और स्ट्रिएटेड मसल्स क्यों कहा जाता है। एक आई बैंड में जो है एक लाइटर स्ट्रिप होती है उसके मिड सेक्शन में हमारे पास, जिसको हम कहते हैं एच जोन। एच जोन हमारे पास क्या होता है, H stands for heel means bright. ये हमारे पास ए बैंड में जो है एक स्ट्रिप जो है एक अपीयरेंस जो है वो हमारे पास प्रेजेंट है, लाइटर स्ट्रिप है, इसके मिड सेक्शन में प्रेजेंट है जिसे हमने एज जोन कहा है। यहाँ पर जो है यहाँ ब्राइटनेस होती है जिसकी वजह से यहाँ पर इस जोन को हम एच जोन कहते हैं जो कि ए बैंड में प्रेजेंट होता है। ये एच जोन भी एक बाइसेक्ट हुआ हुआ है डार्क लाइन से जिसको हमने एम लाइन कहा है। यहाँ पर हमारा एच जोन भी टू जो है वो पार्ट्स में डिवाइड हुआ है, बाइसेक्ट हुआ हुआ है बाय एम लाइन, जिसको हम जो है एम लाइन क्यों बोलते हैं क्योंकि ये बिल्कुल हमारे जो है एच जोन के मिड सेक्शन में प्रेजेंट है, इस वजह से। तो आई बैंड जो है उनके पास भी एक मिड लाइन होती है जिसको हम जी लाइन बोलते हैं। जिस तरह हमारे पास ए बैंड की मिड जो है सेक्शन में एक स्ट्रिप्ड अपीयरेंस है, एच जोन जिसमें जिसे हम ये भी कह सकते हैं ब्राइट जोन, और वो बाइसेक्ट हुआ हुआ है by M line mid mid line कह लें। और उसी तरह हमारे पास लाइट बैंड जो आई बैंड है वो भी बाइसेक्ट हुआ हुआ है बाय जी लाइन, और जी स्टैंड फॉर जुइशन मीन्स के बिटवीन। और हमारे पास जो है मायोफिब्रिल्स मीन्स कि ये मायोफिब्रिल्स का ही एक अल्ट्रा स्ट्रक्चर है, ये मज़ीद कंटेन्स करते हैं मायोफिलामेंट्स। मायोफिलामेंट्स की बात तो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, फ़िलहाल हम इतनी सी बात जो है ये अभी इस लेक्चर में से कवर कर लेते हैं कि मायोफिलामेंट्स जो हैं ये कंटेन करते हैं थिन और थिक फिलामेंट्स। हमारे पास एक सेंट्रल में थिक फिलामेंट होता है और एक हमारे पास जो है जिसने पूरे ए बैंड को जो है उस कवर किया होता है। ये हमारे ए बैंड में ही थिन और सॉरी थिक जो है वो हमारे पास फिलामेंट मौजूद है जिसे हम मायोफिलामेंट कह रहे हैं। मायोफिलामेंट थिन बैंड भी कंटेन करते हैं और थिन बैंड हमारे पास जो है उसने हाफ पोर्शन ए बैंड का भी कवर किया हुआ है। ये देखें ए बैंड में भी जा रहा है और जो है वो पूरा उसने कम्प्लीटली जो है उस कवर किया हुआ है, वो है हमारे पास लाइट जो है बैंड उसको। तो इस इनकी डिस्कशन जो है इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। फ़िलहाल हमारी ये रिलैक्स्ड और कंट्रैक्टेड स्टेट है, इसको हम देख लेते हैं कि हमारे पास रिलैक्स और कंट्रैक्टेड स्टेट क्या है। मींस कि जब हमने बाजू को स्ट्रेट रखा होता है, जब ये कोई काम नहीं कर रहा होता, हमने उसको मूवमेंट नहीं दी होती, तो वो हमारे जो हमारा सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है मायो फिब्रिल्स जो Muscle सेल में इंक्लोज्ड हैं, वो कुछ इस तरह फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। तो आई बैंड जो है वो भी लेंथ वाइज जो है वो कंप्लीट होता है, हमारा एज जोन भी जो है नज़र आ रहा होता है, एम लाइन भी। लेकिन जैसे ही हमारा जो है कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट मीन्स कि जब हम अपने हैंड को क्लोज़ करते हैं, आर्म्स की तरफ जो है वो बेंड करते हैं, तो क्या होता है कि आई बैंड्स आपस में शॉर्टन हो जाते हैं, एच जोन हमारा डिसअपेयर हो जाता है, क्योंकि ये दोनों थिन बैंड्स जो हैं वो पूरी तरह से थिक वाले पोर्शन को कवर कर लेते हैं, जिसकी वजह से बहुत थोड़ा हिस्सा रह जाता है जिसमें गैप हो, जबकि यहाँ पर गैप देखा जाए तो बहुत ज़्यादा है। तो एज जोन हमारा जो है बिल्कुल डिसअपेयर हो जाता है, जी लाइंस भी आपस में थोड़ा क्लोज़ आ जाती हैं, जबकि यहाँ पर थोड़ा फार हैं, एक दूसरे से थोड़ा अपार्ट हैं, यहाँ पर नहीं है, यहाँ क्लोज़ आ रही हैं। आई बैंड भी शॉर्टन हो रहा है, यहाँ पर जो है वो थोड़ा सा उसमें जो है वो लेंथ वाइज ज़्यादा है। तो ये कॉन्ट्रैक्टेड और हमारे पास रिलैक्स स्टेट है हमारे skeletal मसल्स की।
इसी वजह से हमने इनको कहा है कॉन्शियसली हम इनको कंट्रोल कर सकते हैं। इसीलिए हमारे पास सार्कोमेयर सबसे स्मॉलेस्ट और एक बेसिक कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट है, क्योंकि यही हमारे Muscle सेल की मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। क्योंकि जी लाइंस का जो सारा एरिया है एक जी लाइंस का आपस में, तो उसको हम उस रीजन को सार्कोमेयर कहते हैं और उसी रीजन में हमारी जो है वो मूवमेंट्स होती हैं। जब भी हम अपने हैंड्स को या अपने जो है डिफरेंट बॉडी skeletal मसल्स को जो है मूव करवाते हैं तो सार्कोमेयर ही इस तरह की मूवमेंट शो करता है, तो एक्सटर्नली हमारी मूवमेंट जो है वो पॉसिबल हो पाती है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जिसमें हमने स्केलेटल मसल्स के कॉम्पोजिशन को देखा। हम एक एक्सटर्नल स्ट्रक्चर से होते हुए इंटरनल स्ट्रक्चर तक गए और लास्ट में हमने हमने अल्ट्रा मैग्नीफिकेशन के थ्रू जो है उसको भी व्यू किया, उसके स्ट्रक्चर को, कि किस तरह हमारी जो है स्केलेटल मसल्स की मूवमेंट पॉसिबल होती है और कौन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और कौन हमारा इसके लिए सबसे मेन और स्मॉलेस्ट कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इंशाल्लाह थिक और थिन बैंड का जिक्र करेंगे कि आखिर किस तरह हमारे थिक और थिन बैंड मूवमेंट शो करते हैं, कि एच जोन डिसअपेयर हो जाता है, आई बैंड शॉर्टन हो जाता है, जेड लाइन एक दूसरे के क्लोज आ जाती हैं। तो ये डिफरेंट थ्री डिफरेंट जो है थिंग्स हैं जो आपस में यहाँ पर डिफरेंस जो है शो कर रही हैं स्टेट्स में, रिलैक्स्ड और कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में, तो इनको हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में। तो अगर आपको इस टॉपिक के मुतल्लिक कोई भी कंफ्यूजन हो या कोई सवाल हो इस इनके स्ट्रक्चर्स, इनकी कॉम्पोजिशन के हवाले से, तो आप कमेंट में ज़रूर पूछें। मैं फिर बताती चलूँ कि आप मेरे CHANNEL को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।